हे स्टूडेंट्स, बच्चों आज बात करेंगे inequality एंड discrimination के बारे में। ठीक है, कैसे हमारे समाज में जो inequality है, मतलब असमानताएं हैं, उसकी वजह से भेदभाव हो जाता है। ठीक है, जैसे Prejudice की वजह से बच्चों discrimination होता है, जिस वजह से Prejudice हमें पता है, हमारे माइंड में जो स्टीरियोटाइप्स पैदा हो जाते हैं उनकी वजह से जिस प्रकार से भेदभाव होता है, उसी प्रकार से inequality की वजह से भी भेदभाव होता है। लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा, जो inequality है कुछ चीज़ों में वो नेचुरल है, जैसे कि रिलीजन्स में तो हमें पता है कि सारे रिलीजन्स समान नहीं हो सकते, तो ये जो अनइक्वल रिलीजन्स हैं, असमानताएं हैं, इनको एक्सेप्ट करना चाहिए हमें कि हम अलग हैं लेकिन फिर भी एक हैं। ठीक है, इसके अलावा भी बहुत सारी असमानताएं हैं एंड इन असमानताओं को, को अपनी ताकत बनाने की बजाय ये कई भी कभार क्या हो जाता है, भेदभाव का कारण बन जाती हैं। जैसे फर्स्ट पॉइंट देखेंगे बच्चों, the inequality can be due to caste distinction. अब बच्चों अलग-अलग कास्ट के लोगों में, अलग-अलग कास्ट के लोग, क्योंकि कास्ट अलग है तो वो असमानताओं को जन्म देती है। कैसे बच्चों समझेंगे? जो अर्ली आर्यन सोसाइटी थी उसमें क्या था, वो चार वर्णास में डिवाइडेड थी। आपको पता होगा ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्र। तो बच्चों ये अपने काम के अकॉर्डिंग डिवाइडेड थे। जो ब्राह्मण थे उनका वर्क डिफरेंट था, क्षत्रिय वॉर्स में जाते थे, उनका लड़ाई का काम था, और बाकी वैश्यस, इनको वैश्य बच्चों इनको जो आपका ट्रेडिंग वर्क था वो इनके काम था। जो शूद्र थे वो लोअर कास्ट माने जाते थे, वो एज अ वर्कर काम करते थे, है ना। तो ये स्टार्टिंग में आर्यन सोसाइटी में ऐसा डिवाइड किया गया था। फिर क्या हुआ, जब हमारा सोशल स्ट्रक्चर स्टार्ट हुआ तो वो किस पे बेस्ड था, ऑक्यूपेशन पे बेस्ड था। लाइक like, अगर किसी के फादर वो काम करते हैं तो उनका बेटा भी वही काम करे, एंड ऐसे हमारी कास्ट डिवाइडेड थी। ठीक है, लेकिन बच्चों आज माहौल बदल चुका है। आज अगर हम इन्हीं सिस्टम्स को आज के दौर में अप्लाई करें एंड आज उसी नज़रिए से सबको देखें तो इससे क्या होगा, ये तो बहुत गलत है। ठीक है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि ये इनइक्वालिटीज़ फिर भेदभाव को जन्म देंगी, राइट बच्चों। क्योंकि पहले ज़माने में ऐसा हुआ करता था, जो ऑक्यूपेशन थे वही हेरिडिटरी बन जाते थे बच्चों, मतलब जो पीढ़ियाँ थी वो सेम ही काम करती रहती थी। दादा भी अगर वही काम करते थे तो उनका बेटा भी, उनका पोता भी, तो जितनी भी पीढ़ियाँ होती थी वो सेम काम करती रहती थी। इस वजह से क्या हुआ, सोशल मिसचीफ हुआ एंड लोगों में आपस में inequality की फीलिंग आ गई।
इसके अलावा बच्चों रिलीजियस डिफरेंसेस भी होते हैं। हमें पता है कि सारे रिलीजन्स डिफरेंट हैं, बट हमें ये भी पता होना चाहिए कि कोई भी धर्म हमें कभी कुछ बुरा नहीं सिखाता, वो हमेशा हमें अच्छा ही सिखाएगा। तो कुछ लोग किसी धर्म की जो असली वैल्यू है उसे भूल के क्या करने लग जाते हैं, अपने ही धर्म की तारीफ़ करने लग जाते हैं, केवल हमारा ही धर्म अच्छा है एंड बाकी धर्मों के टुवर्ड्स हेट्रेड पैदा करने लग जाते हैं। बच्चों ऐसे में क्या होगा, ऐसे में रिलीजियस वॉर्स होंगे, क्रूसेड्स होंगे। ऐसा ही हुआ था मिडिल एज के दौरान, जब क्रिश्चियंस में एंड मुस्लिम्स में काफ़ी वॉर्स हुए थे। इसका एक एग्जाम्पल दिया है, many Roman Catholic rulers prosecuted their Protestant subjects. बच्चों जो रोम में कैथोलिक रूलर्स थे, कैथोलिक बच्चों क्रिश्चियन की एक डिवाइडेशन है, क्रिश्चियंस दो टाइप्स के होते हैं, उसमें से एक कैथोलिक है। तो वो जो कैथोलिक रूलर्स थे उनके जो प्रोटेस्टेंट्स थे जो उनका विरोध करते थे तो उन पे वो मुकदमे डाल देते थे। इसी प्रकार जो प्रोटेस्टेंट, बच्चों प्रोटेस्टेंट एक टाइप के क्रिश्चियंस ही का नाम है, दो टाइप्स के क्रिश्चियंस होते हैं, कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट, ठीक है। तो जो कैथोलिक रूलर्स थे वो प्रोटेस्टेंट पे मुकदमे कर देते थे। उसी प्रकार जो प्रोटेस्टेंट रूलर हैं वो जो कैथोलिक लोग थे उन पे एक मुकदमे कर देते थे। मतलब रिलीजन के अंदर भी आपस में भेदभाव शुरू हो गया था। इसके बाद इंडिया में भी बहुत कुछ हुआ बच्चों, रिलीजन के बेसिस पे इंडिया को भी कई बार डिवाइड किया गया। इस वजह से हम ये डिनाई नहीं कर सकते कि रिलीजियस डिफरेंसेस की वजह से भी असमानताएं आ जाती हैं। इसके अलावा बच्चों थर्ड पॉइंट है जेंडर डिस्पैरिटी। जेंडर डिस्पैरिटी का क्या मतलब होता है बच्चों? डिस्पैरिटी का मतलब है असमानताएं। अब क्योंकि हम जानते हैं कि जो भी हमारे लोग हैं उनके सबके जेंडर्स इक्वल नहीं है, कुछ हमारे हाफ मेल हैं तो हाफ फीमेल हैं, या उससे कम ही रेशियो है बच्चों। कुछ लोग मेल्स हैं तो कुछ फीमेल्स भी हैं। अब देखो, अगर आप देखो तो कहा जाता है कि इंडिया में विमेन को फोर्टी परसेंट कम पैसे दिए जाते हैं देन अ मैन। ये एवरेज अमाउंट है बच्चों। अगर आपको, अगर आप एक मैन हो, आपको वो काम करने के सौ रुपये मिल रहे हैं तो एक विमेन को वो काम करने के साठ ही रुपये मिल मिलेंगे। तो बच्चों ये बहुत गलत है। अब इससे भी तो असमानता क्रिएट होगी। इसके अलावा sex ratio in India is considered the lowest in the world. Sex ratio क्या होता है बच्चों? Number of male to number of female, कितने लड़के और कितने लड़कियां हैं। तो इसमें देखा गया है कि लड़कियों की संख्या इंडिया में लड़कों के मुताबिक बहुत कम है, ठीक है। But both economically and health wise women in many countries of the world are discriminated against. अब आपको पता है कई कंट्रीज़, हमारे इंडिया में फिर भी बाकी कंट्रीज़ के मुताबिक थोड़ा ज़्यादा बेटर इन्वायरमेंट है, लेकिन और भी बच्चों वर्ल्ड में काफ़ी कंट्रीज़ हैं जिनमें इकोनॉमिकली और हेल्थ के में बात में भी वुमेंस की हालत बहुत ख़राब है, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव है, ठीक है। Infant mortality rate is more among girls than among boys. Infant mortality rate होता है बच्चों एक एज से पहले ही, मतलब बहुत कम एज से, फाइव इयर्स थ्री इयर्स से पहले ही अगर बच्चा मर जाता है, या वन ईयर्स उससे पहले ही बच्चा बच्चा मर जाता है, तो उसे इन्फेंट मोर्टेलिटी कहते हैं। तो बच्चों ये इंडिया में गर्ल्स का बहुत ज़्यादा है, यानी मोस्टली मतलब काफ़ी नंबर ऑफ़ गर्ल्स पैदा होने से, थोड़ी बड़े होने से पहले ही मार दी जाती हैं, वन ईयर से पहले पहले ही मार दी जाती हैं। All such differences based on sex और जेंडर गिव राइज टू inequality. ये सारे जो डिफरेंसेस हैं, ये सारी जो इनइक्वालिटी बच्चों डिफरेंसेस जो डिस्पैरिटीज़ को क्रिएट करते हैं, क्या करते हैं, क्योंकि ये डिफरेंसेस आ रहे हैं, असमानताएं आ रही हैं, तो इससे भी डिस्क्रिमिनेशन क्रिएट होता है, ठीक है बच्चों। आज का आपका असाइनमेंट है बच्चों, ये थ्री पॉइंट्स आपको लिखने हैं, क्या इनइक्वालिटी को क्रिएट करते हैं, क्या रीजंस हैं, ठीक है। तो आपको कंप्लीट पॉइंट्स नहीं लिखना है। For for example first point आप लिखोगे inequality can be due to caste distinction. Second point लिखोगे inequality was also due to religious difference. Third point लिखोगे sometimes the cause of inequality can be the result of gender disparity. तो ये तीन पॉइंट आपको लिखने हैं।